My dear friends, welcome to our YouTube channel learn services. I am Gunjan Gupta और मैं आपको करंट अफेयर्स की करंट अफेयर्स की एक टॉपिक को लेकर हम बहुत सारी चर्चाएँ करेंगे। आज हमारा टॉपिक है Covaxin. Covaxin जो है वो थर्ड फेज में 81% प्रभावी हो गया है, ठीक है। तो आज हम इसी के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले भारत भारत की वैक्सीन बनने वाली जो है ये किसने बनाई है, कौन सी कंपनी ने बनाई है? भारत। आप इसका नाम आपको याद रखना है, B H A R A T, Bharat Biotech. Bharat Biotech ने ये वैक्सीन बनाई है। सबसे पहले आपको ये याद रखना है। और ये वैक्सीन कब आई थी? तीन मार्च, तीन मार्च को, तीन मार्च को जो इसका थर्ड फेज स्टार्ट हुआ है, तीन मार्च 2021, तीन मार्च 2021 में Covaxin, Covaxin के थर्ड स्टेज, थर्ड फेज जो चल रहा है उसका ट्रायल डाटा जारी कर दिया गया है। अभी जो ट्रायल चल रहा था कोविड एक्स का, उसमें 81% प्रभावी रहा है, ठीक है। ये भी बता दिया जाता है कि Covaxin, Covaxin जो है इसका नाम क्या है? Covaxin. को मीन्स कोविड नाइन्टीन का वैक्सीन जो है वो, और इन से मतलब है इंडिया, इंडिया की वैक्सीन है, मतलब हमारी स्वदेशी वैक्सीन है ये, ठीक है। तो Covaxin, Covaxin कोरोना वायरस के खिलाफ जारी एक अभियान में इस्तेमाल किया जा रहा है, एक अभियान चल रहा है उसमें इस्तेमाल किया जा रहा है ये। और ये किसने बनाया है? सबसे पहले आपको याद रखना है भारत बायोटेक, भारत, भारत, भारत बायोटेक द्वारा, कंपनी द्वारा ये बनाया जा रहा है। और ये 3 मार्च को इसका थर्ड फेज स्टार्ट हुआ है। थर्ड फेज में ये जा, डेटा जारी हो गया है कि इसका प्रभाव 81% आ गया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में इस वैक्सीन की, इस वैक्सीन का पहला डोज लगवाया है, ठीक है। आपको याद रखना है Covaxin, Covaxin का पहला डोज लगवाया है नरेंद्र मोदी ने। Covaxin बनाने वाली कंपनी जो है बायो, भारत बायोटेक के अनुसार, इसके अनुसार कितने पच्चीस हजार, पच्चीस हजार आठ सौ लोगों पर ये ट्रायल किए जा चुके हैं, ठीक है। ये बहुत सारे लोगों पर, दो पच्चीस हज़ार आठ सौ लोगों पर ट्रायल किए जा चुके थे। इससे पहले भारत में बायोटेक टीके का, टीके का परीक्षण अंतिम परिणाम आने के पहले इसका इस्तेमाल करना जरूरी था। इसमें विवाद थोड़ा पैदा हो रहा था, लेकिन उससे हम, उससे निपटारा मिल गया है, ठीक है। तो अब आपको याद रखना है कि भारत, भारत की Covaxin जो, Covaxin जो बनाया है वो किसने बनाया है? भारत बायोटेक ने बनाया है। और इसके हिसाब से 25,800 लोगों पे ये ट्रायल हो चुका है और अब ये थर्ड फेज चल रहा है। अब हम जान लेते हैं I C M R, I C M R के बारे में। आई सी एम आर क्या कहता है? I C M R, I C M R I C M R ने कहा, आई सी एम आर कहता है कि भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद और बायो, भारत बायोटेक ने ये घोषणा की है। किसने किसने? भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद मीन्स आई सी एम आर, इसी ने, है ना, आई सी एम आर और किसने? भारत ने, इन दोनों ने क्या किया है, इन दोनों ने मिलके घोषणा ये की है कि इनके द्वारा विकसित जो Covaxin है उसके तीसरे चरण में परिणामों को कोविड नाइन्टीन रोकने के लिए इक्यासी प्रतिशत अंतिम प्रभावशाली दिखाई दे रहा है। ठीक है, दोनों ने दोनों ने टीकों की खोज में अहम भूमिका निभाई है। किस किसने? भारत बायोटेक ने और आईसीएमआर ने। आईसीएमआर मीन्स इन भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद। ठीक है, तो आपको याद रखना है, इसका फुल फॉर्म भी याद रखना है। इन दोनों ने मिलके ये ये Covaxin बनाई है। ठीक है, आईसीएमआर के जो निदेशक हैं कौन है इसके निदेशक? डॉक्टर, आपको याद रखना है इनका नाम क्या है, इनका नाम डॉक्टर बलराम डॉक्टर बलराम भार्गव। डॉक्टर बलराम भार्गव ने 3 मार्च 2021 को कहा कि आठ महीने आठ महीने से भी कम समय में स्वदेशी विकसित कोविड नाइन्टीन करने वाली आत्मनिर्भर से असीम तत्काल दिखाया जा रहा है। ठीक है, इसमें ताकत, इसमें इसकी ताकत दिखाई जा रही है कि ये वैक्सीन जो है ये महाशक्ति के रूप में भारत के उदय को एक गवाह करेगा। ठीक है, तो आपको याद रखना है इसके इसके जो सचिव हैं वो कौन है? डॉक्टर बलराम भार्गव। ठीक है, बेरो बेरो सेल्स प्लेटफॉर्म पर विकसित हुआ है आईसीएमआर। आईसीएमआर ने ये भी कहा है कि कोविड Covaxin, Covaxin इसका नाम है, Covaxin को W H O W H O Vero Cell द्वारा विकसित किया गया है। ठीक है, डॉक्टर समीरन डॉक्टर समीरन पंडा प्रमुख डिजिट, बहुत सारे लोगों ने मिलके इसको क्या कहा, इसमें कहा गया है कि जो ये Covaxin है इसको विकास और इस्तेमाल दोनों को सुनिश्चित करता है, मतलब इसकी विकास भी होगी और इस्तेमाल भी होगा इसका। भारत के पास लगातार विकसित करने वाली महामारी की स्थिति में अब उसके पास एक शक्तिशाली हथियार है जिसका नाम क्या है? कोवैक्स Covaxin Covaxin. ठीक है, तो किसका, उसका नाम क्या है? एक हथियार है, उसका नाम क्या है? Covaxin. ठीक है, कोविड नाइन्टीन के खिलाफ युद्ध जीतने में सहायता करेगा, ये लंबा रास्ता तय होगा। ये बहुत अच्छा इसने असर दिखाया है। थर्ड फेज में इसका असर ज़्यादा दिख रहा है, 81% इसका ये प्रभाव अपना दिखा रहा है। Covaxin एक स्वदेशी, आपको पता है Covaxin जो है, Covaxin जो है ये एक स्वदेशी वैक्सीन है। तो अब हम इसके बारे में जान लेते हैं। इसके बारे में क्या है कि एक यह एक स्वदेशी कोरोना वैक्सीन है जिसके जिस जिसको दो कंपनियों ने जिसको दो कंपनियों ने उपलब्धि उप, दो कंपनियों को उपलब्ध उपलब्ध है। ठीक है, दो कंपनियों को इसको बना विकसित करने का इसकी उपलब्धि हासिल हुई है। भारत बायोटेक एक है, भारत बायोटेक मैंने आपको बताया था, भारत बायोटेक एक है भारत बायोटेक की Covaxin ऑक्सफोर्ड ऑक्सफोर्ड एस्ट्रोजे एस्ट्रोजेका का कोविड कोवी कोविशील्ड कोविशील्ड में शामिल है। मतलब अगर आपको बताया जाए कि Oxford Oxford AstraZeneca Oxford Oxford AstraZeneca की कौन सी शीट कौन सी शील्ड में शामिल है? कोविशील्ड कोविशील्ड आपको याद रखना है किसमें शामिल है? कोविशील्ड कोविशील्ड में शामिल है, ठीक है। ऑक्सफोर्ड एस्ट्राजेनेका के वैक्सीन जो है उत्पादन सीरम जो है वो वो इंस्टीट्यूट ऑफ द इंडिया में कर रहा है। और दोनों वैक्सीन, ये दोनों वैक्सीन जो है ये क्या होगी, दोनों ही देश में उपयोग किया जाएगा, ठीक है। इसका इसका सप्लाई दूसरे देशों में भी किया जा रहा है, तो आपको याद रखना है। हाँ, हमारे इंडिया में एक वैक्सीन वैक्सीन बनी है जो कि बहुत ही प्रभावशाली है और थर्ड फेज़ में इसका प्रभाव ज़्यादा दिख रहा है। कितना फेज़ इसका 81% प्रभाव दिख रहा है। तो ये तो था तीसरा चरण। अब हम दूसरे चरण के बारे में बात कर लेते हैं। दूसरे चरण में भारत के कोरोना टीकाकरण में दूसरे चरण सोमवार से वरिष्ठ नागरिकों को मीन्स वरिष्ठ नागरिकों को मीन्स मतलब 45 साल से जो अधिक उम्र के जो लोग हैं, बीमार लोगों को टीकाकरण लगाने का काम शुरू हो गया है, ठीक है। सेकेंड स्टेज में आपको स्टार आपको याद रखना है कि सेकेंड स्टेज में जो पैंतालीस 45 प्लस एज के जो लोग थे उनको टीकाकरण, और उसके पहले वाले फर्स्ट फेज में तो 18 18 के नीचे वाले लोगों को लग रहे थे, ठीक है, 18 प्लस 18 प्लस के लोगों को लग रहे थे, ठीक है। तो आपको याद रखना है सेकंड फेज में 45 प्लस एज वाले लोगों को क्या लगना स्टार्ट हो गए थे, ठीक है। इसके दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी corona vaccine Covaxin, corona vaccine means Covaxin की खुराक ली। इन्होंने देश के लोगों को कोरोना मुक्त बनाने के लिए टीका लगवाने की अपील भी की। इन्होंने अपील भी किया और खुद टीका भी लगवाया। देश में फिलहाल दो कंपनियां कोरोना वैक्सीन इस्तेमाल कर रही हैं। कौन कौन सी? एक बायोटेक, मैंने अभी बताया भारत बायोटेक की वैक्सीन, और एक है serum institute of Covishield, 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 serum institute of Covishield. ये दोनों कंपनियों के जो दोनों कंपनियां जो इस वैक्सीन का यूज कर रही हैं, ठीक है। केंद्रीय स्वास्थ्य स्वास्थ्य मंत्रालय डॉक्टर हर्षवर्धन ने कहा, किसने कहा? हर्षवर्धन ने कहा कि दोनों वैक्सीन प्रति, प्रतीक्षा की दृष्टि से दोनों ही सुरक्षित है, दोनों ही सुरक्षित है, तो इन दोनों में से किसी का भी डोज लेना आवश्यक है। अब अब हम जानते हैं कि कोविड वैक्सीन जो जो कंपनी है bio biotech, Bharat biotech company, और एक और कौन सी मैंने बताया आपको, आईसी है ना, आईसीएमआर, आईसीएमआर के साथ मिलकर, इन दोनों ने साथ मिलकर ये, ये वैक्सीन बनाई है। कौन सी? Covaxin. और एक और मैंने बताया था कोविडशील्ड, कोविडशील्ड किसने बनाया है? कोविडशील्ड बनाया था अभी कोविशील्ड, कोविशील्ड किसने बनाया था? कोविशील्ड बनाया है institute, serum institute, serum institute, serum institute, serum institute, serum institute ने कोविड कोविशील्ड की दवाई बनाई थी, ठीक है। दोनों दवाइयों के नाम आपको याद रखना है। एक है Covaxin जो कि भारत बायोटेक और भारत बायोटेक और किसने आईसीएमआर ने मिलकर बनाई है, ठीक है। तो इसके बारे में अगर हम जानें तो ये एक स्वदेशी वैक्सीन है, मैं पहले ही बता चुकी हूँ। और इसके निर्माण में मृत कोरोना मृत कोरोना वायरस के इस्तेमाल किया गया है, ठीक है, ताकि वैक्सीन के लोगों पर नुकसान न पहुंचे। पहले मृत लोगों पर इसका इस्तेमाल किया गया था और फिर उसके बाद लोगों पर लोगों पर किया गया था ताकि इसका जो एंटीबायोटिक है वो पैदा हो सके, एंटीबॉडी पैदा हो सके, ठीक है। नेक्स्ट में हम पढ़ेंगे अब कोविडशील्ड। कोविडशील्ड के बारे में पढ़ लेते हैं हम। कोविडशील्ड कोविडशील्ड जो है ये ऑक्सफोर्ड ऑक्सफोर्ड के एस्ट्रोजेनेका, इसके नाम इसका नाम भी आपको याद रखना है, क्या है? ऑक्सफोर्ड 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 और एस्ट्राजेनेका, एस्ट्राजेनेका, ऑक्सफोर्ड और एस्ट्रा एक्स्ट्राजेनेका एक्स्ट्राजेनेका का भारतीय संस्करण है। और इसने क्या बनाया है? Serum institute of India company Bharat का इसका उत्पादन किया है, जिसका नाम क्या रखा है? जिसका नाम रखा है कोविड कोविशील्ड कोविशील्ड नाम रखा गया है। इस वैक्सीन का विकास common cold common cold means जिसको नॉर्मल खांसी, सर्दी खांसी हो रही है, कॉमन कोल्ड इन वायरसों को दिया जाएगा, ठीक है। जैसे चिंपांजी चिंपांजी से संक्रमित चिंपांजी से संक्रमित होने वाले वायरस जो हैं बदलाव किए गए हैं ताकि इंसानों में संक्रमित न हो। इसमें इसको पहले किस पे, चिंपांजी पे इसका इसका इस्तेमाल किया गया था, उसके बाद इसका इस्तेमाल किया गया है लोगों पर ताकि इसका संक्रमित असर ना हो, ठीक है। अब इस वैक्सीन इस वैक्सीन का परीक्षण 18 और उससे अधिक उम्र के लोगों पर किया गया था। कोविडशील्ड का किसमें? 18, 18 प्लस 18 प्लस एज वाले को किया गया था, ठीक है। तो आपको याद रखना है दो दो कंपनी है, भारत बायोटेक और ये दूसरी दूसरी है आई आईसीएमआर आई, इन दोनों ने मिलके बनाया है Covaxin और कोविडशील्ड। कोविडशील्ड जो कंपनी उन्होंने कोविडशील्ड जो हमारी वायरस कोविड कोरोना वायरस जो है वो सीरम इंस्टीट्यूट ने बनाया है ऑक्सफोर्ड और एस्ट्रोजेनेका एस्ट्रोजेनेका के साथ मिलकर, ठीक है। अब ये खुराक कितनी बार लेनी है, दोनों वैक्सीन की खुराक कितनी बार लेनी है, अब हम ये जान लेते हैं। Covaxin शील्ड जो है, Covaxin Covaxin और कोविशील्ड दोनों का खुराक दोनों का खुराक दोनों दो खुराक वाली है। कितने कितने खुराक वाली है? दो दो खुराक वाली। यानी कोरोना से बचाव के लिए आपको इस खुराक, इसको कितनी बार लेना पड़ेगा? दो बार लेना पड़ेगा। दोनों को दो दो बार लेना पड़ेगा। इसको भी टू टाइम्स और इसको भी टू टाइम्स। टू टाइम्स में तो दो फेज रहेंगे इसके, ठीक है। दोनों दोनों खुराक के बीच 28 दिन का अंतर रखना पड़ता है। कितने दिन का अंतर रखना पड़ेगा? 28 दिनों का अंतर रखना जरूरी है। 28 दिन का अंतर, दोनों दोनों के बीच में 28 दिन का अंतर होना ज़रूरी है, रखना पड़ता है। इसका मतलब ये है कि अप, आपने इसमें अगर वैक्सीन पहली खुराक अगर आज ली है तो दूसरी खुराक आप कब लेंगे? दूसरी खुराक लेंगे आप 28 दिन बाद लेंगे इसकी खुराक, ठीक है। तो कितने, इसका कितना रखना है? 28 दिन बाद इसकी खुराक लेनी है। अब कोविड, अब दोनों के हम भंडारण की बात करें, भंडारण मतलब कहाँ पे स्टोरेज किया जाएगा, कैसे स्टोरेज किया जाएगा, उसकी प्रभाविता भी हम जान लेते हैं। Covaxin Covaxin और कोविशील्ड, Covaxin और कोविशील्ड दोनों ऐसी वैक्सीन है जिन्हें रखने के लिए सामान्य तापमान की ज़रूरत है। कितने डिग्री का सामान्य होना चाहिए? मीन्स दो से आठ, दो से आठ डिग्री के बीच में तापमान होना चाहिए। तापमान ज़रूरी है इसमें। फ्रिज में इन्हें छः महीने के लिए स्टोर किया जा सकता है। कितने महीने के लिए? सिक्स्थ मंथ के लिए। सिक्स मंथ के लिए इसे फ्रिज में क्या किया जा सकता है? स्टोर किया जा सकता है। कोविशील्ड कोविशील्ड की प्रभाविता के बारे में अगर हम पढ़ें, कोविशील्ड की प्रभाविता के बारे में पढ़ें तो ये विभिन्न ये विभिन्न बहुत सारे ट्रायल किए, किए जा चुके हैं और सत्तर से सत्तर से नब्बे परसेंट प्रभावी पाया गया है। कोविशील्ड कोविशील्ड जो है वो सत्तर से नब्बे परसेंट प्रभावी पाया गया है और अभी Covaxin जो है वो एटी वन पर, एटी वन प्रभावी पाया गया है, इसीलिए ये आजकल करंट में है, इसके इसके बहुत चर्चे चल रहे हैं अभी यहाँ पर, तो इसीलिए हम इसके बारे में डिस्कस कर रहे हैं और डिस्कस हम पूरे चीज़ करेंगे, ठीक है, वो कोविशील्ड हो या फिर Covaxin हो। अब इसकी मंजूरी, अब इसकी मंजूरी की बात कर लेते हैं। हमने पढ़ लिया कि दो दो खुराक मिलेगी, दो अट्ठाईस दिन का अंतर होना चाहिए। इसको स्टोरेज, ये स्टोरेज का हमने पढ़ा, स्टोरेज कितने तापमान पे होना चाहिए? स्टोरेज स्टोरेज दो डिग्री से आठ डिग्री में होना चाहिए और फ्रिज में छः महीने तक रख सकते हैं। कोविड, कोविशील्ड कोविशील्ड जो है आपातकालीन स्थितियों में प्रतिबंध उपयोग के लिए अनुमोदित किया गया है, ठीक है। ये जो है ये 18 साल प्लस, 18 साल प्लस और उससे अधिक, मतलब 18 साल से अधिक लोगों को, लोगों के लिए संक्रमण, संक्रमण को रोक सकता है। ये सं, ये 18 साल से प्लस लोगों जो हैं उनके लिए संक्रमण को क्या कर सकता है, रोक सकता है, इसीलिए इसे फिलहाल मंजूरी दे दी गई है। और इसका कोरोना महामारी के खत्म होने का इंतज़ार पूरी दुनिया बेसब्री से कर रही है। हम भी कर रहे हैं कि ताकि हम कहीं पे जा सकें, बिना किसी डर के घूम सकें, ठीक है, पार्टी कर सकें वगैरह वगैरह कर सकें, ठीक है। कई देशों के, कई देशों ने इस जानलेवा बीमारी के खिलाफ टीकाकरण अभियान चला दिए गए। हमारे देश में भी चल गया है, जिसमें दो वैक्सीन तैयार की गई है, एक का नाम है Covaxin और एक का नाम है कोविडशील्ड, ठीक है। तो आपको इनका नाम याद रखना है। लेकिन आखिर ये बीमारी कब खत्म होगी, सबसे बड़ा सवाल यही बना हुआ है कि बीमारी खत्म कब होगी। इस बीच इस बीच जो स्वास्थ्य संगठन ने चेतावनी दी है कि सोचना सोचना अभी बिल्कुल भी नहीं, बिल्कुल भी सही नहीं होगा कि कोरोना महामारी इस साल के अंत में निजात पा लिया जाएगा, ठीक है। लेकिन लेकिन ये भी कहा गया है कि अगर अस्पताल में भर्ती होने और मौतों कम, मौत, मौतों को कम करने के लिए अगर और कोरोना वायरस जो संकट पड़ा है उससे संभव हो सकता है। मीन्स अगर अगर आप इन सब, इन दोनों कोविड नाइन्टीन को ले सक, लेंगे तो फिर आप हो सकता है कि इससे हम बाहर निकल सके। तो इसलिए आप सब लोग इस वैक्सीन को ज़रूर लगवाएं। Thank you friends.